फर्स्ट कोशन आपसे पूछा गया था आसान कोशन था काफी बार हमने प्रेक्टिस सेट में भी किया है ये कोशन बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी से होता है तो इसका सही उतर होगा ये आपका विटामिन B1 की कमी से होने वाला रोग है तो विटामिन B1 आपका transfer हो जाएगा. अगला कोशन आयए था, वितिये वर्स की अवधी क्या होती है? यानि कि आप से पूछा गया था कि जो वितिये वर्स होता है वो कब से कब तक होता है? तो यहए 1 वर्स की अवधी को बोलते हैं यह एक अप्रेल से शुरू होकर अगले साल की 31 मार्स तक समाप्त होता है यानि कि माल लीजिए अगर मैं आपको 2023 का वितिय वर्स बताऊं तो इसे अपने काउंट करेंगे 1 अप्रेल 2023 से 31 मार्स 2024 ठीक है अगला कोशन आपसे पूछा था रिपीटिड स्वाल है ये भी रिपीट हो रहा है चोथी बार रिपीट हो रहा है इस एक्जाम में अनुछेद 25 से 28 ये किसे समधित है तो इसमें हमें मिलता है धार्मिक स्वतंतरता का अधिकार आपका right answer हो जाएगा अगला कोशना आए था देशहरा को अन्यक किस नाम से जाना जाता है तो देशहरा को हम विज्या लक्ष्मी बोलते हैं ठीक है तो विज्या लक्ष्मी आपका यहाँ पे यह आपका correct answer हो जाएगा इसके बाद हम इसको आयूद पुजा के नाम से भी जानते हैं पर student ने कहा कि option में आयूद पुजा नहीं था option में विज्या दस्मी दिया गया था तो विज्या दस्मी आपका right answer होगा अगला question आया था आलमगीर की उपाधी किसने धारन की थी तो आपको बता दूँ मुगल बादशाह है ओरंग जेव ने आलमगीर की उपाधी धारन की थी तो ओरंग जेव आपका right answer हो जाएगा अगला question पूछा गया था history of British India किसने लिखी है history of British India पुस्तक को लिखा है James Meal ने तो James Meal आपका बिलकुल right answer होगा वीडियो को पूरा देखिएगा question repeat हो रहे हैं हर shift में लगबग आपके 3-4 question पिछले वाली shift से ही आते हैं और हमारी practice set से लगबग मैंने हर shift में देखा है एक चीज कि हमारी जो practice set है जिसमें मैंने आपको लगबग 100 video बनाई थी आपके लिए आपको playlist मिल जाएगा उसमें आप check out कर लिजेगा उन 100 video से हर shift मे आपके common है 8-10 question हर shift में दिटो पूछे जा रहे हैं तो जरूर check out कीजेगा एक बार एक कोशना है था भारतिय मसाला के इंदर कहां पर स्तित है तो यह आपका कोजी कोड केरला में स्तित है ठीक है तो कोजी कोड केरला आपका right answer पर था अगला कोशना है था पी आर स्रीजेस क कि बुमिका में खेलते है तो गोल कीपर होकी आपका बिल्कुल right answer हो जाएगा अगला कोशना है था इन में से किसे भोरका तारा कहा जाता है भोरका तारा तो आपको पता चल गया होगा शुक्र ग्रह को बोलते है भोरका तारा तो शुक्र ग्रह राइट preoccup रोगा अगला पूर आपका correct answer होगा इस question में अगला question आये था राजय का मुखिया कोन होता है या फिर इसे अपने ऐसे भी बोल सकते हैं जो राजय का कारेकारी जो होता है जो कारेकारी वाक होता है वो राजय पाल को बोला आता है ठीक है और देश का अगर पूछ ले आपको पूरे भारत देश का तो वो होगा राश्ट्रेपती हमसे राजय का पूछा है इसलिए राजय पाल आपका राइट आंसर होगा अगला कोशन आया था मसाला बोर्ड का मुख्याले यह अपने कर चुके है मैंने आपको बताया था भी भारतिय मसाला बोर्ड भारत सरकार का एक मसालों से समंद्ध वी नियामक निर्यात संवर्दक एजेंसी है इसका मुख्याले के कोची म स्थीत है तो आपको बता दूं दोस्तों जो धोला वीरा है न ये धोला वीरा भारत के गुजरात राजे के कच जिले की भचाउ तालुका में स्थीत एक पूरा तत्व स्थल है अगर आपसे राजय का नाम पूछा है तो गुजरात राजय आपका राइट आंस्वर हो अगला कोशन आये था भारत की पारलियामेंट का नाम क्या है भारत की संसद को लोकसभा बोल दिया राता है राष्ट्रे पती के पास संसद के सदन को बुलाने और प्रचार करने या लोकसभा को भंग करने की शक्ति होती है इस वाले के ओप्शन बताएगा एक बार सटीक क्या थे अगला कोशन पूंग चोलाम लोक नरते किस राजे से समंदित है तो ये मनिपूर का एक लोक नरते है तो मनिपूर राइट आंस पर होगा अगला कोशन आये था कि अर्थ विवस्ता में मंदी के साथ कौन सा बेरोजगारी उत्पन होता है अर्थ विवस्ता में 2022 किस ने जिता है तो यह सारजीयो पेरेज और मेक्स वेर्श टेपर ने जिता बताएगा δोस्तों option में सारजीयो पेरेज दिया था क्या एक बार option बताएगा आप मिरो को कोशन का अगला question हायता हिमाले के सबसे उत्तरी भाग को किस नाम से जानते हैं सबसे उत्तरी भाग को हम ट्रांस हिमाल्य बोलेंगे और ऐसा ये एक और कोशन बनता है वो भी आप देख लेतें एक बार हिमाल्य के उत्री परवस रंखला को किस नाम सी जानते है तो जोन्सकर जोन्सकर बोलेंगे बदेगे दोनों में से कौन सा वाला आपके एक्जामे आया था ट्रान्स सिमाले आया था या फिर जोन्स कर आया था अगला कोशन पंडित रवी शंकर से पूछा था कि रवी शंकर का समन्द किस्से है तो ये सितार वादे अंतर बजाते हैं सितार वादक हैं ये सितार आपका राइटांस पर था अगला कोशन पुझा था कि निमन लिखित में से कौन सा नेशनल पारक महराष्टर में नहीं है तो आपको बता दूँ चंदोली राष्टे उध्धान, गुगुमल नेशनल पारक, तडोबा अंधारी टाइगर रिजर्व, संजे गांधी राष्टे उध्धान, मिजोर मनवेगाव राष्टे उध्धान ये सबी जो है ना आपके महराष्टर में हैं इनके अलावा जो उप्षन में था वो आपको करेक्ट करना था एक कोशन आया था नोर्दन माउंटेन ओफ इंडिया से आया था हिमादरी ग्रेटर हिमाले हैं जिसे बोलेंगे यह हिमाले की सबसे उत्तरी और सबसे उंची परवस्रेणी है यह हिमाले की एक मातर स्रेणी है जो पस्यम से पूरव की और अपनी निरंतरता बनाई रखती है स्पश्ट रूप से लाश्ट में कोशन नहीं मिले है मुझे टूवर्ड्स फ्रीडम ओटो बायोग्राफी के लेखक पूछे थे पंडित जवाहरलान नहरू है एक यहां पे सरोज वेदनाथन को कालिदास पुरुसकारकम मिला ये भी पूछा था तो इने मिला था यहां पे थोड़ा मिस्प्रिंट इसको सही कर लिजेगा 2009-10 में मिला था ठीक है लास्ट वाले कुछ कोशन सपस्ट नहीं मिले हैं पहले ही बोल रहा हूं आपसे तो अच्छे से याद हैं जिनको एक बार कमेंट कीजेगा जैसे सोना और चांदी को मिलाने से क्या बनता है इस टाइप से कुछ कोशन था ये वाला भी पूरा कोशन नहीं मिला है अब साथ के कारण किस प्रकार का रोजगार ये भी स्टूप से नहीं मिला है मुझे तो लास्ट में कुछ कोशन जो मैंने आपको बताए हैं ये जिनको अच्छे से याद है वो कमेंट कर देना एक बार वीडियो को आपने पूरा यहां तक देखा आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को आपको ऐसे एंड नहीं करना है वीडियो को end करने से पहले आप सभी जितने भी वीडियो देख रहे हो वी तक आप सभी को वीडियो को लाइक करके जाना है अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो और वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा दोस्तों तक पहुँचाने के लिए कल भी अगर आप ऐसी अनलेसिस देखना चाहते हैं डेली बेसिस पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन की घंटी कौन कर लीजे जेहिंद जेब